Namaskar Doston, priyanka gandhi के पति robert vadra क्या अमेठी में smritiirani के सामने चुनाव लड़ेंगे? इसके संकेत खुद robert vadra दे रहे हैं। robert vadra ने कहा कि अमेठी के लोग चाहते हैं कि अगर मैं सियासत में पहला कदम रखूं और सांसद बनने की सोचता हूं तो अमेठी को ही अपना क्षेत्र बनाऊं। 1999 में मैंने प्रियंका गांधी के साथ अमेठी में चुनाव प्रचार भी किया था। वाड्रा ने अमेठी में smritiirani पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि अमेठी के लोगों को लगता है कि उनसे 2019 में गलती हो गई। उन्होंने कहा कि अमेठी की सांसद से वहां के लोग बहुत परेशान हैं। अमेठी के लोगों को लगता है कि उनसे गलती हुई है क्योंकि सांसद का वहां ज्यादा आना जाना नहीं है। सांसद अमेठी के लोगों की तरक्की के बारे में नहीं सोचती, उन्हें बस गांधी परिवार पर बेबुनियाद आरोप, सवाल उठाने और शोर शराबा करना ही आता है। मैं देखता हूं कि वो ज्यादातर समय उसी में लगी रहती हैं। रॉबर्ट ने यह भी कहा कि गांधी परिवार ने वर्षों से रायबरेली, अमेठी और सुल्तानपुर क्षेत्र में बहुत मेहनत की है। इन क्षेत्रों के लोगों की खूब तरक्की हुई, लेकिन अब अमेठी के लोगों को लगता है कि उनसे 2019 में गलती हुई है। अब अमेठी के लोग चाहते हैं कि गांधी परिवार का कोई सदस्य आए और उसे ही वो भारी बहुमत से चुनाव जिताए। दोस्तों, robert vadra का सियासत से कोई बहुत ज्यादा लेना देना तो नहीं रहा, लेकिन चुनावी मौकों पर वो अपनी पत्नी प्रियंका के साथ या अपने साले rahul gandhi के साथ अक्सर नजर आते रहे हैं। मुरादाबाद के रहने वाले हैं robert vadra और प्रियंका गांधी से उनकी शादी हुई। अब वो ये चाहते हैं कि प्रियंका गांधी के साथ-साथ वो भी सियासत में उतरें। हालांकि रॉबर्ट का ये भी कहना है कि अगर प्रियंका गांधी सियासत में आती हैं तो उनको बेहद खुशी होगी। कहीं ना कहीं रॉबर्ट की कोशिश ये है कि क्योंकि rahul gandhi वायनाड से चुनाव लड़ रहे हैं तो रॉबर्ट के मन में ये बात ज़रूर है कि प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ें और खुद robert vadra अमेठी से चुनाव लड़ें। हालांकि इसका फैसला कांग्रेस आलाकमान को करना है कि रायबरेली और अमेठी की सीट पर प्रत्याशी कौन होगा। कांग्रेस इन दोनों सीटों को छोड़ना भी नहीं चाहती और इस बार rahul gandhi दो सीटों से लड़ेंगे ऐसा भी फिलहाल नजर नहीं आता। तो क्या robert vadra अमेठी और प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनावी मैदान में उतर सकती हैं? अभी कांग्रेस को उत्तर प्रदेश में जो 17 सीटें मिली हुई हैं उनमें कांग्रेस ने मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो 14 सीटों पर प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है। सीतापुर में प्रत्याशी बदला गया है, लेकिन अभी रायबरेली और अमेठी पर सस्पेंस बरकरार है। मथुरा में भी प्रत्याशी के नाम का ऐलान हो गया है। चर्चाएं ये भी हैं कि महाराजगंज में प्रत्याशी बदला जा सकता है और प्रयागराज की तस्वीर साफ होनी अभी बाकी है। और सबसे ज्यादा फोकस लोगों का रायबरेली और अमेठी को लेकर है। और ऐसे में जब सस्पेंस बरकरार है उस वक्त में robert vadra का इस तरह का बयान सामने आना यकीनन कई सवालों को खड़ा भी करता है कि क्या robert vadra की चुनावी एंट्री का वक्त, सियासी समर में चुनाव लड़ने का वक्त आ चुका है।